Welcome to educator bug. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे palaemon के सेंस ऑर्गन के बारे में। Previous video में हमने डिस्कस किया था palaemon के एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसे ज़रूर देखिए, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। palaemon का जो स्ट्रक्चर है और इसके जितने भी सिस्टम्स हैं, जैसे कि डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया और एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, इन सबको हमने डिस्कस कर रखा हुआ। तो लाइन बाय लाइन हम एक एक करके डिस्कस कर रहे हैं सबको। आज जो है वो हम सेंस ऑर्गन के बारे में डिस्कस करेंगे, फिर नेक्स्ट वीडियो जो है वो किसी और टॉपिक पे हो जाएगी। तो सीरीज़ वाइज आप इसे देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, सभी के सभी सिस्टम्स अच्छे से समझ में आ जाएंगे palaemon के। तो आज हम डिस्कस करेंगे सेंस ऑर्गन के बारे में। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Sense organ of palaemon. Palaemon के सेंस ऑर्गन सबसे पहले हम देख लेते हैं सेंस ऑर्गन कहने का मतलब होता क्या है। सेंस ऑर्गन वे ऑर्गन होते हैं जो किसी भी ऑर्गेनिज्म को सेंस करने में हेल्प करते हैं। सेंस कहने का मतलब है कि आसपास इन्वायरमेंट में क्या चल रहा होता है। अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें, ह्यूमन बींग्स में जो सेंस ऑर्गन है वो क्या-क्या होते हैं, जैसे कि हमारी स्किन हो गई, हमारा नोज़ हो गया, आईज़ हो गई है, हमारे ईयर्स हो गए, तो ये सभी के सभी क्या है, सेंस ऑर्गन्स हैं। ये हमें सेंस करने में हेल्प कर रहे हैं कि अगर कोई हमें टच करता है तो हमें पता लग जाता है, जो स्किन है हमें इंफॉर्मेशन दे देती है कि हाँ किसी ने हमें टच किया है। हम अपने नोज़ की हेल्प से सूंघ सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं कि कैसी स्मेल आ रही है। अपनी आइज़ की हेल्प से थ्रू हम आसपास देख सकते हैं कि क्या चल रहा है। ईयर्स की हेल्प से हम सुन सकते हैं कि आसपास हमारे बारे में कौन क्या बोल रहा है, कौन बुराई कर रहा है, कौन अच्छाई कर रहा है। तो ये सभी के सभी जो ऑर्गन्स होते हैं वो हमें सेंस करने में हेल्प करते हैं। इसी तरह से यहाँ पे palaemon की बात की गई है। palaemon में भी जो सेंस ऑर्गन है वो उसको आसपास जो इन्वायरमेंट में क्या चल रहा है उसको सेंस करने में हेल्प करते हैं। The sense organs of palaemon are tactile organs, olfactory organs, statocyst and compound eyes. Palaemon में कौन कौन से सेंस ऑर्गन्स हैं? वो है टेक्टाइल ऑर्गन है, इनमें ऑल्फैक्टरी ऑर्गन है, स्टेटोसिस्ट है और साथ साथ में जो है वो इनमें कंपाउंड आईज प्रेजेंट रहती है जो कि इसे सेंस करने में हेल्प करती है। तो एक एक करके चलिए हम इनको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले है वो है tactile organs. These are in the form of plumose setae and are found on the feelers of antennae and the flattened portion of the appendages. यहाँ पे अगर हम टेक्टाइल वर्ड को देखें, टेक्टाइल वर्ड का मतलब क्या होता है? टेक्टाइल का मतलब होता है टच। टच करने का क्या मतलब है? जब कोई टच करता है तो हमें पता लग जाता है हाँ किसी ने हमें टच किया है। तो टेक्टाइल से जो मीनिंग है वो है टच। ये जो ऑर्गन है वो टच से रिलेटेड है। तो ये जो टेक्टाइल ऑर्गन्स होते हैं वो किसके फॉर्म में होते हैं? प्लूमोस सिटी के फॉर्म में होते हैं। सिटी का मतलब होता है हेयर लाइक स्ट्रक्चर।
और ये जो टेक्टाइल ऑर्गन है वो कहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं? वो एंटीने के फीलर्स पे प्रेजेंट रहते हैं और साथ साथ में अपेंडेजेस के जो फ्लैटेंड पोर्शंस हैं वहाँ पर भी ये प्रेजेंट रहते हैं या हमें वहाँ पर देखने को मिलते हैं। Each tactile is a hollow circular outgrowth distinguished into shaft attached to the distal blade which gradually tapers distally and bear two rows of small barbs. तो यहाँ पे ये बताया गया है कि टेक्टाइल ऑर्गन कैसा दिखता है। ये होलो सर्कुलर आउटग्रोथ के फॉर्म में दिखता है। इसमें क्या प्रेजेंट है? ये शाफ्ट प्रेजेंट है, जिससे क्या अटैच है? ये ब्लेड अटैच है जो कि आगे की तरफ नुकीला है और इससे दो रोज किसकी अटैच्ड है? बार्ब्स की अटैच्ड है। नेक्स्ट जो सेंस ऑर्गन है वह है olfactory organs. These are also in the form of setae received in the longitudinal grooves on the outer feeler of antennules. ये जो ऑल्फैक्टरी ऑर्गन्स हैं ये भी किसके फॉर्म में होते हैं? सीटी के फॉर्म में होते हैं। सीटी का मतलब हम ये हमने देखा कि ये जो है वो हेयर लाइक स्ट्रक्चर के फॉर्म में हमें देखने को मिलते हैं। और ये कहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं? ये एंटीन्यूल्स की आउटर फीलर पे प्रेजेंट रहते हैं। किसके फॉर्म में? लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव्स के फॉर्म में। लंबे लंबे जो है वो ग्रूव्स के फॉर्म में हमें देखने को मिलता है। कहाँ पे? एंटीन्यूल्स के आउटर फीलर पर। एंटीन्यूल्स क्या है? ये क्या है? अपेंडेजेस हैं। अपेंडेजेस के ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बनेगी जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे palaemon के जितने भी अपेंडेजेस हैं उनको अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेंगे, जिससे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Each setae consist of a basal segment और शाफ्ट एंड अ डिस्टल सेगमेंट और blade. The former is hollow and is attached to the integument while the latter is free and bluntly rounded. यहाँ पे स्पेलिंग में थोड़ी दिक्कत हो रही है, आप इसको सही कर लेंगे। C T S E T A E E यहाँ पे आप ऐड कर लेंगे। यहाँ पे अब इस ऑल्फैक्टरी ऑर्गन के स्ट्रक्चर को बताया गया कि ये जो ऑर्गन है वो हमें कैसा दिखता है या किन किन पार्ट से बना होता है। इसमें हमें क्या देखने को मिलता है? बेसल सेगमेंट देखने को मिलता है। यहाँ हम देख सकते हैं ये इसमें बेस, ये क्या है, इसे बेसल सेगमेंट कह रहे हैं, जो कि क्या है, शाफ्ट है, बेसल सेगमेंट या शाफ्ट है। इसी से ही क्या अटैच है ये हम देख सकते हैं, ये ब्लेड अटैच्ड है। यहाँ पे बात की गई है जो ये जो शाफ्ट है वो कैसा होता है, होलो होता है, खोखला होता है। ये हम देख सकते हैं अंदर से कैसा है, ये खोखला है और अटैच्ड रहता है किससे, इंटेग्यूमेंट से। जबकि ये जो लेटर वाला है, लेटर कहने का मतलब है ये जो ब्लेड है वो कैसा है, फ्री है, फ्री, ये किसी से अटैच नहीं है, यहाँ पे किसी से अटैच नहीं है, फ्री है। जबकि ये जो शाफ्ट है वो यहाँ पे हम देख सकते हैं ये इंटेग्यूमेंट से अटैच है। ये जो ब्लेड है ये फ्री है और हमें कैसा देखने को मिल रहा है, थोड़ा सा ब्लंटली राउंडेड देखने को मिल रहा है। आगे से थोड़ा सा नुकीला है, यहाँ से थोड़ा सा राउंडेड है। इमेज थोड़ा गंदा सा हो गया तो आपको समझाने के लिए है ये, तो आप इसको नोटिस नहीं करेंगे, बस समझेंगे। नेक्स्ट जो सेंस ऑर्गन है वो है statocyst. These are a pair of white hollow flask shaped structure formed of cuticle.
Each is found in the precoxa of antennules attached to the inner surface of its dorsal wall. ये जो स्टेटोसिस्ट है इसका जो है वो एक पेयर प्रेजेंट होता है palaemon में। कैसा होता है ये? वाइट कलर का होता है, होलो खोखला होता है और कैसा होता है? फ्लास्क शेप्ड होता है। और ये किससे बना होता है? ये क्यूटिकल से बना होता है। ये जो स्टेटोसिस्ट है वो कहाँ पे प्रेजेंट रहता है, कहाँ पे हमें देखने को मिलता है? जो एंटीन्यूल्स है, जो कि अपेंडेजेस है, उसकी प्रीकॉक्सा पे प्रेजेंट रहता है। It opens to the exterior by a minute statocistic aperture. ये जो स्टेटोसिस्ट है वो बाहर की तरफ एक छोटे से अपर्चर या छोटे से पोर के थ्रू ओपन होता है। इस अपर्चर या पोर को हम क्या कहते हैं? स्टेटोसिस्टिक अपर्चर कहते हैं। Histologically, the central space of the statocyst is occupied by a large number of minute sand grains. These are found by an oval ring of elongated sensory setae. अगर हम इसको हिस्टोलॉजिकली देखें, हिस्टोलॉजिकली कहने का मतलब है कि ये किन किन पार्ट से बना है, इसका स्ट्रक्चर कैसा है, कौन कौन से कंपोनेंट है जो इस स्टेटोसिस्ट को फॉर्मेशन कर रहे हैं या स्टेटोसिस्ट को बना रहे हैं। अभी हमने देखा कि जो स्टेटोसिस्ट है उसका एक पेयर प्रेजेंट रहता है, ये कैसा है? वाइट है कलर में और होलो है, खोखला है, फ्लास्क शेप देखने को मिल रहा है। अब ये जो स्टेटोसिस्ट है इसका जो सेंट्रल स्पेस है, ये वाला स्पेस जो सेंट्रल स्पेस है, इसमें हमें क्या देखने को मिल रहा है? बहुत सारे छोटे छोटे जो है सैंड ग्रेन्स देखने को मिल रहे हैं। अब ये जो सैंड ग्रेन्स है वो किससे सराउंडेड है, किससे घिरे हुए हैं? वो सेंसरी सीटी से घिरे हुए हैं। हम देख सकते हैं ये इलोंगेटेड लंबी लंबी क्या है, सेंसरी सीटी प्रेजेंट है। इन सीटी से ये ग्रेन्स क्या है, ये घिरे हुए हैं। हम देख सकते हैं ये सैंड ग्रेन्स है, ये चारों तरफ से इस सीटी से घिरे हुए हैं। और ये जो स्टेटोसिस्ट है ये पूरा का पूरा बाहर से हम देख सकते हैं एक क्यूटिकुलर सैक से सराउंडेड है, इससे घिरा हुआ है। तो ये था स्टेटोसिस्ट के बारे में कि जो स्टेटोसिस्ट है उसका स्ट्रक्चर कैसा है। अब हम बात कर लेते हैं स्टेटोसिस्ट के फंक्शन के बारे में कि आखिरकार palaemon में इसका काम क्या है, ये करता क्या है। The statocyst are the organ of equilibrium. ये जो स्टेटोसिस्ट है वो इक्विलिब्रियम की तरह काम करता है। इक्विलिब्रियम कहने का मतलब क्या है? जब जो palaemon है वो स्विम करता है तो उसकी जो बॉडी है वो डिसबैलेंस हो जाती है किसी वजह से, तो उसकी बॉडी को बैलेंस करने में, इक्विलिब्रियम में वो हेल्प करता है। कौन? Statocyst. When the body of a swimming prawn gets tilted to one side, it causes the displacement of sand particles in the same direction. जब जो prawn है वो स्विम करता है, जब वो तैरता है तो उसकी जो बॉडी है वो एक साइड पे जो है टाइल्टेड हो जाती है, एक साइड पे झुक जाती है, जिसके कारण क्या होता है, ये जो सैंड पार्टिकल्स हैं, सभी के सभी जो सैंड पार्टिकल्स हैं वो एक ही डायरेक्शन में जो है वो डिस्प्लेस हो जाते हैं, एक ही डायरेक्शन में आ जाते हैं। This presses the sensory setae and stimulates them. The stimulus is immediately carried to the brain and accordingly action is taken to maintain the position. अब जैसे ही जो है वो prawn की बॉडी एक साइड पे झुक गई, उसके कारण क्या होगा, जो सैंड पार्टिकल्स है वो भी एक तरफ आ जाते हैं, उसी डायरेक्शन में आ जाते हैं जहाँ पे जो बॉडी है वो झुकी है।
तो जब ये प्रोसेस होता है पूरा तो तभी के तभी ये जो सेंसरी सिटी है, ये हम देख सकते हैं, ये जो सेंसरी सिटी है ये एकदम से जो है वो स्टिमुलेट हो जाते हैं। ये उस स्टिमुलेट को डायरेक्ट एकदम जो है ब्रेन को पहुंचाते हैं। स्टिमुलस कहने का मतलब है सिग्नल, सिग्नल को जो है वो ब्रेन पे एकदम पहुंचाते हैं। फिर उस सिग्नल जो है ब्रेन तक पहुंचा, उसी सिग्नल के अकॉर्डिंग जो है वो एक्शन ले लिया जाता है कि हाँ, कि जो Prawn की बॉडी है वो एक साइड झुक गई है, ठीक है ना, तो उसकी बॉडी को मेंटेन करो। तो ये जो स्टेटोसिस्ट है जो कि सेंसरी ऑर्गन है वो उसकी बॉडी को इक्विलिब्रियम प्रोवाइड करता है, ये उसकी बॉडी को बैलेंस करने में हेल्प करता है। Last but not the least जो सेंस ऑर्गन है वो है compound eye. Prawn possesses a pair of black hemispherical compound eyes. It is located at base of rostrum and connected by two jointed short movable stalks. Prawn में एक पेयर आई प्रेजेंट रहती है जो कि इसका सेंस ऑर्गन है, जो कि इसको हेल्प करेंगे कि आसपास इन्वायरमेंट में क्या चल रहा है उसको ये देख सकेगा। ये जो आईज हैं वो कैसी हैं, ब्लैक कलर की होती है, हेमिस्फेरिकल होती है। हेमिस्फेरिकल कहने का मतलब, हेमी का मतलब होता है हाफ, स्फेरिकल का मतलब होता है राउंडेड गोल। पूरी तरह से ये गोल नहीं है, थोड़ी हाफ गोल है, ठीक है ना, आधी गोल है। कहेंगे ना एक तो पूरा राउंडेड होता है, पूरा राउंडेड नहीं है, आधा राउंडेड है, हल्का सा आधा राउंडेड, इस तरह से हम देख सकते हैं हाफ राउंडेड है। कहाँ पे प्रेजेंट है ये आईज? ये रोस्टरम के बेस पे प्रेजेंट रहती हैं। अब ये जो आईज हैं वो कैसी हैं? स्टॉक्ड आई है। स्टॉक आई कहने का मतलब है ये जो आईज है इसकी वो स्टॉक, ये क्या है, ये हम स्ट्रक्चर देख सकते हैं, ये क्या, ये क्या कहलाता है, ये स्टॉक कहलाता है। ये जो आईज हैं इन स्टॉक की हेल्प से ही रोस्टरम से अटैच्ड रहती हैं। Each eye is composed by large number of independent units called ommatidia and that's why eye is called compound eye. Prawn की जो, Prawn की जो आई है वो किससे मिलकर के बनी होती है? ये बहुत सारे लार्ज नंबर पे जो है वो यूनिट्स से मिलकर के बने होते हैं। इन यूनिट्स को हम क्या कहते हैं? ओमेटीडिया कहते हैं। इनका जो नंबर है वो कितना होता है? 2500 होता है। कहने का क्या मतलब है कि जो वो Prawn है उसकी जो आई है वो छोटी-छोटी यूनिट से मिलकर के बनी होती है। उन यूनिट्स को हम क्या कहते हैं? ओमेटीडिया कहते हैं। अब ये जो ओमेटीडिया है इनका नंबर कितना है? ये 2500 इनका नंबर है। लगभग जो है 2500 जो ओमेटीडिया हैं वो मिल करके एक आई बना रही हैं। एक आई 2500 ओमेटीडिया मिल करके बना रही है। जो दूसरी आई होगी उसमें भी 2500 ओमेटीडिया होंगे। इसी वजह से जो है इसकी आई को हम क्या कहते हैं? कंपाउंड आई कहते हैं, क्योंकि ये छोटी-छोटी यूनिट से मिलकर के बनी है। इसी वजह से हम इसे क्या कह रहे हैं? कंपाउंड आई कह रहे हैं। Ommatidia consist of different types of cells like cornea, corneal cells and cone cells. अब ये जो ओमेटीडिया है वो डिफरेंट टाइप्स की सेल से मिलकर के बनी होती है। ये कौन-कौन सी सेल्स होगी? जैसे कि कॉर्निया, कॉर्निजियन सेल्स और कोन सेल्स। तो ये सभी के सभी सेल्स मिलकर के ओमेटीडिया बना रही है।
और बहुत सारे ओमेटीडिया, बहुत सारे ओमेटीडिया कहने का मतलब है 2500 जो है वो ओमेटीडिया मिल करके आई बना रहे हैं। तो कंपाउंड आई पे एक सेपरेट वीडियो बनेगी डिटेल में, जहाँ पे हम कंपाउंड आई का अच्छे से स्ट्रक्चर हम समझेंगे। यहाँ पे हम सेंस ऑर्गन के बारे में बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा जो है वो इंट्रोडक्शन हमने दे लिया कंपाउंड आई के बारे में कि palaemon में कंपाउंड आई प्रेजेंट है, जो कि इसका सेंसरी ऑर्गन है, जो इसको हेल्प करेंगे सेंस करने में, आसपास एनवायरनमेंट में क्या चल रहा है इसको देखने में। तो गाइज़ आज की इस वीडियो में बस इतना ही है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को थम्स अप ज़रूर दें, साथ साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कोई भी नई वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो मिलेंगे हम किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टडी वेल, सक्सेस वेल।